आज मैं शिमला मिर्च की ऐसी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ जो मिनटों में बन जाएगी। मैं हूँ माधुरी, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे चार से पाँच बॉयल्ड आलू लिए हैं, इनको उबाल लिया है। अब इसे मैशर से मैश करेंगे। अब इसमें मिलाएंगे मसाले। आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच धना पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच शक्कर। शक्कर से क्या है, इससे लेकिन खट्टा मीठे का स्वाद अच्छा लगता है। अब इसमें डाल देंगे हरे धने की पत्तियां। आप चाहे तो लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं, अगर स्पाइसी खाना है काली मिर्ची या लाल मिर्ची डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। अब यहाँ मैंने शिमला मिर्च ली है, आप मीडियम साइज़ या बड़ी साइज़ आपके चॉइस की ले सकते हैं। अब इसे इस तरीके से ऊपर से कट करेंगे और अंदर से जितने भी बीज है वो निकाल देंगे। स्टफिंग के लिए इसे खाली कर देंगे। इस तरीके से मैंने ये चारों शिमला मिर्च कर दी है। अब इसमें भरेंगे स्टफिंग। यहाँ मैंने जो आलू लिए थे अच्छे से दबा दबा के भरिएगा। इस तरीके से मैं सारी शिमला मिर्च भर दी है मैंने। अब इसको हम कट करेंगे। मोटी स्लाइस कट करनी है, पतली नहीं, नहीं तो ये जल जाएंगी। इस तरीके से मोटी होनी चाहिए। इसी तरीके से मैंने सारी शिमला मिर्च कर ली है। अब यहाँ पे मैंने फ्राई पैन पे एक छोटा चम्मच तेल लिया, इससे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो एकदम परफेक्ट है, तो वो भी खा सकते हैं। इतनी अच्छी दिखने में लगेगी हैवी, पर खाने में हेल्दी है। इस तरीके से दोनों तरफ सेक लेंगे। अब रेडी करते ग्रेवी। इसके लिए मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया है। यहाँ खड़े गरम मसाले डाले हैं, एक तेजपान पत्ता, दो हरी इलायची, दो लौंग, दो काली मिर्च और एक मोटी बड़ी इलायची। अब इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और प्याज एक बड़ा बड़े पीसेस में कट करना है। टमाटर दो लिए हैं मैंने, वो भी बड़े पीसेस में कट करना है। इन सबको पकाना है। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इसे कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट तक मध्य आंच पे सेकेंगे, लो फ्लेम पे। अब देखिए, अब ये पाँच मिनट बाद टमाटर और प्याज सब अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें ऐड करूँगी मैं पाँच से छः बादाम गली हुई लिए मैंने। आप चाहें तो काजू भी यूज़ कर सकते हैं, हेल्थ के लिए बादाम ज़्यादा अच्छी है। यहाँ एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धना पाउडर डाल दिया। अब इसे पाँच मिनट और पकाएंगे और गैस बंद कर देंगे। ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में इसे पीस लेंगे, पेस्ट बना लेंगे। देखिए एकदम होटल रेस्टोरेंट जैसा पेस्ट प्यूरी बन गई और ये हेल्दी भी है। अब इसे एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, उसमें ये मसाला ग्रेवी फिर से डाल देंगे। अब ये तो ऑलरेडी पकी हुई है तो उसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ लो फ्लेम पे एक मिनट में ही करना है। अब यहाँ मैंने ये सब्जी मसाला ऑल इन वन सब्जी मसाला बनाया था, उसकी लिंक ऊपर आई बटन पे दे रखा है। आप चाहे तो घर पे बना सकते हो या फिर रेडीमेड कोई भी सब्जी मसाला ले सकते हैं, उससे फ्लेवर अच्छा आता है। उसको पानी में घोल के आप डाल दीजिए। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच दूध की मलाई लिए मैंने, आप चाहे तो फ्रेश क्रीम ले सकते हैं और अगर हेल्थ कॉन्शियस है तो आप मलाई क्रीम कुछ मत यूज़ कीजिए। और यहाँ एक कप मैं दूध ले रही हूँ, आप यहाँ पे टोन दूध ले सकते हैं।
या फिर आप सिर्फ पानी यूज़ कर सकते हैं अगर दूध यूज़ नहीं करना है। बस ये आधे मिनट और पकाएंगे, ये आपको दिख जाएगा मसाला पक गया है। अब गैस बंद कर देंगे। लीजिए रेडी होगी ग्रेवी। अब इसे आप किसी में भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ मैंने जो स्टफ़ शिमला मिर्च रेडी की थी उसके ऊपर आप इस तरीके से ग्रेवी डाल दीजिए। लीजिए सर्व कीजिए। हेल्दी भी है और अगर आपके गेस्ट आते हैं तो उनके लिए भी बहुत अच्छी है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। अगर नए हैं आप मेरे चैनल पे तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।